Hello dear friends, welcome to RNC nursing academy. तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मोस्ट इम्पोर्टेंट रिक्रूटमेंट के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी। तो आज अपन मोस्ट ऑफ डिस्कस करेंगे सब, आप सी एच ओ से रिलेटेड सारी जानकारी दूंगा आज मैं आपको। तो सब मैं आपको बताने वाला हूँ इसके बारे में डिटेल्स, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। फॉर्म कहाँ से भरना आपको, क्या क्वालिफिकेशन रहने वाला है, क्या सैलरी रहने वाली है, क्या सैलरी रहेगी, क्या क्वालिफिकेशन रहेगा, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, अप्लाई कौन-कौन कर सकता है, क्या फॉर्म फीस रहने वाली है, फॉर्म फीस, और क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, एक्सपीरियंस मांग मांग का है या नहीं, फॉर्म कब स्टार्ट होंगे और क्या सिलेबस रहने वाला है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज अपन टोटल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्रोम में जाना है। क्रोम में जाके आपको यहाँ पे टाइप कर देना है राज्य स्वास्थ्य, जैसा कि मैंने यहाँ पे टाइप करके रखा है। आप जैसे ही राज्य स्वास्थ्य पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इंटरफेस आ जाएगा। जैसे ही आपको इंटरफेस आएगा, यहाँ टॉप पे आपको यहाँ पे एक दिख रहा होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे click here for main website. यहाँ पे आपको मेन वेबसाइट पे जाना है इसको क्लिक करके। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे then यहाँ पे आप देख सकते हो इसके नीचे ही नीचे यहाँ पे ये न्यू ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है CHO का। तो थर्टी फर्स्ट को ये डाला गया है, जिसमें रिक्रूटमेंट ऑफ कॉन्टेक्चुअल कॉन्टेक्चुअल पोस्ट है, आपको पता ही है एनएचएम के थ्रू होती है। Post of community health CHO and contractual positions under national health mission. तो इसको अपन डाउनलोड कर लेंगे, यहाँ से इस पर टाइप कर लूँगा आपको तो ये डाउनलोड हो जाएगा। Then download होने के बाद में ये ओपन हो जाएगा, जिसमें आप कम्प्लीटली देख सकते हो। इकतीस तारीख को आया हुआ है ये, और इसके अंदर एनएचएम का होने वाला है ये, जिसके अंदर अपन वन बाय वन इसके बारे में डिस्कस करेंगे क्या क्या होने वाला है। जैसा कि इसके अंदर जो पोस्ट बताई हुई है वो 6310 पोस्टें होने वाली है, और किस किस ग्रुप के अंदर कितनी पोस्ट आने वाली है वो भी अपन डिस्कस करेंगे इसके बारे में। तो सिंपली आपको फॉर्म भरना है, जब मैंने आपको साइट पे बताया वहीं से फॉर्म स्टार्ट होंगे। तो आज फॉर्म स्टार्ट फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे, दो तारीख दे, दे, देख सकते हैं आप, इस लिंक पे जाना है आपको। नेक्स्ट इसके बारे में आप देख सकते हैं जो इन्फॉर्मेशन है वो CHO की मेन जो इन्फॉर्मेशन होने वाली है वो होने वाली है, जिसमें अंदर अपन क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। तो काफ़ी लोगों को डाउट था इसके बारे में कि एक्सपीरियंस मांगेंगे या नहीं। तो CHO की पोस्ट है टोटल, जो टीएसपी वाला एरिया है उनके अंदर जो पोस्ट आएगी एक हज़ार इकतालीस पोस्ट आएगी टीएसपी वाला, और जो नॉन टीएसपी पाँच हज़ार दो सौ उनसत्तर उनसत्तर पोस्ट आएगी। और उसके अंदर आप देख सकते हैं टोटली छः हज़ार तीन सौ दस पोस्टें हैं। इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन जो मांगा मेन बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए, In community health, BSc nursing, GNM या बीएससी नॉर्मल। एक नॉर्मल बीएससी भी होती है कम्युनिटी हेल्थ के अंदर, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और जीएनएम प्लस बीएससी वाले अप्लाई कर सकते हैं और आयुर्वेदिक बीएमएच वाले भी अप्लाई कर सकते हैं इसके अंदर। और इसके अंदर जो रजिस्ट्रेशन मांगा, मेन जो डाउट्स हैं लोगों के अंदर वो है कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, अदर स्टेट के कर सकते हैं या नहीं। तो यहाँ पे राइस आपका आरएनसी के अंदर रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। यहाँ पे लिखा गया है registration in respective Rajasthan nursing council के अंदर आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे मांगा गया है, तो यहाँ पे रजिस्टर होना चाहिए। एज की बात की जाए तो 18 से 45 ईयर होनी चाहिए। और जो पेमेंट की बात की जाए तो यहाँ पे 25,000 सैलरी होने वाली है आपकी पर मंथ। Then next इसके बारे में अपन डिस्कस करते हैं तो यहाँ पे किस किस एज को कितना रिलैक्सेंट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं completely S T S C O B C M B C Rajasthan के जो कैंडिडेट ही होनी चाहिए उनको ही एज रिलैक्सेशन होने वाला है फाइव ईयर का। Female candidate unreserve and E S W जो कैंडिडेट है उनको फाइव ईयर का होने वाला है। और female candidate S T S C O B C M B C Rajasthan सब राजस्थान के होनी चाहिए, टेन ईयर का एक्सपीरियंस होने वाला है फीमेल जो एज रिलैक्सेशन होने वाला है। और विडो जो डाइवोर्स एंड जो विधवा जो फीमेल्स हैं उनके लिए अप टू सिक्सटी ईयर तक वो अप्लाई कर सकते हैं। देन अपनी जो मेन इन्फॉर्मेशन है जिसके अंदर अपन फीस की बात करते हैं तो फीस के अंदर आप देख सकते हैं इसमें जनरल जो कैंडिडेट है मेल फीमेल उनके लिए फोर फोर हंड्रेड है जो फीस होने वाली है। अदर बैकवर्ड ओबीसी एमबीसी के लिए फोर हंड्रेड होने वाले हैं। ओबीसी एमबीसी नॉन क्रिमिनल के अंदर थ्री हंड्रेड होने वाले हैं। एससी के लिए थ्री हंड्रेड, एसटी के लिए थ्री हंड्रेड और जो मेल फीमेल है सर ये कैटेगरी के लिए उनके भी थ्री हंड्रेड है। और जो भी विडो जो फीमेल्स हैं उनके लिए टू हंड्रेड रखी गई है यहाँ पे। और भी यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो है नोट वो वहाँ पे देखिए candidate require deposit of application fees position e Mitra. E Mitra से आपको फॉर्म फिल कराना है जिसमें आपका फिफ्टी रुपीज़ एक्स्ट्रा आपको चार्ज लगेगा एप्लीकेशन फीस आपको इसके अलावा फिफ्टी फिफ्टी प्लस सबके चार्ज लगेगा। देन नेक्स्ट इसकी बात की जाए तो इसमें अंदर जो मेन इम्पोर्टेंट है वो होने वाला है इसके अंदर पूरा जो है कैंडिडेट वो राजस्थान के होने चाहिए और आरएनसी और अगर बीएमएच है वो भी राजस्थान के कैंडिडेट होने चाहिए। तो आपको यहाँ पे अप्लाई करना है राजस्थान कैंडिडेट। यहाँ पे आपको एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पे जो होने वाला है बेस्ट, यहाँ पे अब सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो होने वाला है एग्ज़ाम, रिटर्न एग्ज़ाम होगा यहाँ पे, सीबीटी या ऑफलाइन कुछ भी। नेक्स्ट बात की जाए क्वेश्चंस की तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है और इसमें सिलेबस की बात की जाए तो सिलेबस मोस्ट ऑफ जो रहने वाला है ज़्यादातर वो सी एच एन से रहने वाला है। सी एच एन का जो है वेटेज रहेगा यहाँ पे, सी एच एन है, पीडिया है, ओबीजी है, इनके ओपन एंडेड क्वेश्चन आने वाले हैं, वन वन लाइनर क्वेश्चन आने वाले हैं। ज़्यादातर इनका हंड्रेड समथिंग क्वेश्चन आने वाले हैं, एमसीक्यू आएंगे हंड्रेड के लगभग आने वाले हैं, जिसमें ninety, eighty to ninety question जो है वो अपने नर्सिंग के होने वाले हैं और टेन या ट्वेंटी क्वेश्चन जो होने वाले हैं वो मैथ या रीजनिंग के होंगे। तो मोस्ट ऑफ जो ज़्यादा वेटेज रहेगा वो नर्सिंग का रहेगा और नर्सिंग में भी सी एच एन, पीडिया और ओ बी जी, ओ बी जी का पैटर्न जो है वो ज़्यादा रहने वाला है, ओ बी जी और सी एच एन का ज़्यादा रहने वाला है। तो यहाँ पे नॉर्मली क्वेश्चन आएंगे, जनरली ज़्यादा कोई हाई लेवल के एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, सिंपल ही होगा। और एग्ज़ाम की जो डेट और बात की जाए, एग्ज़ाम का जो बेसिकली बात की जाए तो वो आपको सब बता दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो ये सिलेक्शन जो है एग्ज़ाम पे होने वाला है, रिटन एग्ज़ाम पे। और इसमें नेक्स्ट अगर बात की जाए तो इसके अंदर आपको एक स्पेशल नोट बता दूं, यहाँ पे इनको फाइव लाख का इन्होंने बॉन्ड रखा है। और जब आपका सिलेक्शन हो जाता है, then अगर आप ज्वाइन कर लेते हो, उसके बाद में आपका कहीं और सिलेक्शन होता है, तो अगर आप छोड़ते हो इस जॉब को तो आपको फाइव लाख का बॉन्ड देना पड़ेगा, फाइव लाख जमा कराने पड़ेंगे, फिर आप छोड़ सकते हो इसको। तो ये आप सोच समझ के ही भरना होगा आपको यहाँ पे। तो यहाँ पे वैसे लोकल जो कैंडिडेट है उनके लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है, ये परमानेंट नहीं होने वाली, कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है। सिक्स, इसके बाद में आपका सिलेक्शन होने के बाद में सिक्स मंथ का जो आपका ब्रिज कोर्स होता है वो होगा, उसके बाद में एक और एग्ज़ाम होता है, उसमें फिर आपका फाइनली सिलेक्शन हो जाता है। बट आपको सैलरी जो है वो मिलनी स्टार्ट हो जाएगी एग्ज़ाम आप क्वालिफाइड कर देते हो तो। तो जो कोर्स के पीरियड में आपको सैलरी मिलेगी इसमें। और इसकी जो फॉर्म डेट है वो लास्ट सोलह सितंबर होने वाली है इसकी जो फॉर्म डेट है वो। फॉर्म स्टार्ट आज से हो जाएंगे दो तारीख से, दो सितंबर से। और एग्ज़ाम जो होंगे, एग्ज़ाम का सेंटर आपका रहेगा जयपुर रहेगा, जयपुर एग्ज़ाम का सेंटर आपका जयपुर रहेगा। इसके अंदर नेक्स्ट देख सकते हो कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर कौन कौन कितनी कितनी पोस्ट होने वाली है, तो सब यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी के अकॉर्डिंग अलग अलग पोस्टेज होने वाली है। यहाँ पे non T S P, T S P, जैसे नॉन टी एस पी में है तो नॉन टी एस पी में आप देख सकते हैं यहाँ पे जनरल कैंडिडेट और S T S C, general S C, S T, O B C सबकी पोस्टें यहाँ पे दे रखी है। तो अलग-अलग कैटेगरी में अलग-अलग पोस्टें होने वाली है। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, फॉर्म अप्लाई ज़रूर करें। और भी इससे अपडेट होगी रिलेटेड तो मैं आपको बता दूंगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाएं साथ ही। Thank you friends.